मॉर्निंग स्टूडेंट आज हम स्टार्ट करेंगे पाठ सत्रह हॉकी। हॉकी हमारा भारत का राष्ट्रीय खेल है, ठीक है? बहुत बच्चों को ये नहीं पता है कि हॉकी हमारा राष्ट्रीय खेल है, ठीक है? तो आप अच्छे से पढ़िए, समझिए और हॉकी होता क्या है, हॉकी खेलते कैसे हैं और इसकी शुरुआत कब से हुई थी, इस पार्ट में पढ़ेंगे। हॉकी भारत का राष्ट्रीय खेल है। यह खेल जगत में अपना विशेष स्थान रखता है। यह मनुष्य के शारीरिक विकास के लिए उत्तम खेल है। इस खेल को खेलने वाले खिलाड़ियों में फुर्ती, सूझबूझ, संयम और तथा सहयोग की भावना का होना अति आवश्यक है, अन्यथा उस टीम को पराजय का मुख देखना पड़ता है। भारत में इस खेल का प्रारंभ सन अठारह सौ पचासी ईस्वी में हुआ था। सन अठारह सौ पंचानवे ईस्वी में वेटन कप टूर्नामेंट आरंभ हुआ। इसमें लगभग सभी देशों ने भाग लिया। ग्वालियर में इंडियन फेडरेशन की स्थापना हुई। सन 1925 ईस्वी में भारत की हॉकी टीम ने ओलंपिक में भाग लिया। इस टीम के कप्तान यशपाल सिंह थे। इस ओलंपिक में भारत को स्वर्ण पदक मिला। फिर यह टीम इंग्लैंड गई। इंग्लैंड में इस टीम ने 11 में से 9 मैच जीते। यूरोपीय लोगों ने भारतीय खिलाड़ियों की चुस्ती, तेजी और टीम भावना को देखकर आश्चर्य किया। लॉस एंजल्स में भारतीय खिलाड़ियों का प्रदर्शन बहुत अच्छा रहा। भारत ने जापान को 11-1 से हराया, अमेरिका को 24-1 से हराया। अब तक किसी देश ने इन देशों की ऐसी पराजय नहीं देखी थी। इस मैच में ध्यानचंद ने आठ तथा रूप सिंह ने 10 गोल किए। इन खेलों में भारतीय टीमों, टीम का प्रदर्शन सबसे अच्छा रहा था। सन 1936 ईस्वी में बर्लिन ओलंपिक के फाइनल में भारत का मुकाबला जर्मनी से हुआ। कहाँ से हुआ? जर्मनी से। भारत ने जर्मनी को आठ एक से हराया। इस टीम के कप्तान ध्यानचंद थे। जब ध्यानचंद की टीम लगातार गोल करती जा रही थी, तब दर्शकों ने जोर-जोर से तालियाँ बजाकर कहा, ध्यानचंद के हाथ में जादू की छड़ी है। ध्यानचंद की ध्यानचंद की खेल चतुराई को देखकर स्वयं हिटलर ने उन्हें अपने कक्ष में बुलाकर बधाई भी दी थी।
सन 1960 ईस्वी में भारत का पतन की ओर अग्रसर हुआ। सर्वप्रथम भारत पाकिस्तान से हारा। सन उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में मैक्सिको में जो खेल हुआ, उसमें भारत को तीसरा स्थान मिला। सन 1976 ईस्वी में मॉन्ट्रियल ओलंपिक में भारतीय हॉकी टीम को सातवां स्थान मिला। अब भारतीय हॉकी टीम पतन की ओर बढ़ने लगी। सन 1980 को 80 ईस्वी में मॉस्को ओलंपिक में भारत ने हॉकी में पुनः सफलता प्राप्त कर ली, लेकिन अब इसका प्रभाव घटने लगा है। आप देख रहे होंगे पिक्चर में ध्यान, मेजर ध्यानचंद की पिक्चर है। आप जो नहीं पहचानते, आप पहचानिए कि हमारे हॉकी टीम के जो कप्तान रह चुके हैं वो कौन है? मेजर ध्यानचंद। भारत हॉकी के खेल का शिक्षा गुरु रहा है। इस खेल को खतरे से भरा देखकर भारत के स्कूल तथा कॉलेजों में छात्रों की रुचि इस खेल से हटने लगी है। जब तक भारत के खिलाड़ी क्रिकेट से अपनी रुचि कम कर इस खेल में रुचि नहीं लेंगे, तब तक वे अपना प्रथम स्थान के यश को प्राप्त नहीं कर सकेंगे। भारतीय खिलाड़ियों को खिलाड़ियों को चाहिए कि वे इस खेल में रुचि लेकर भारत का नाम संसार में चमकाएँ। तो इस पाठ में आप लोगों को बताया जा रहा है कि हॉकी जो हमारा राष्ट्रीय खेल है, उसे हमें फिर से शीर्ष स्थान पर लेकर जाना है। ऐसा नहीं है कि आपको कोई भी खेल नहीं खेलना है, लेकिन जो रुझान आपको क्रिकेट की तरफ़ देखने को मिल रहा है, अब वही रुझान आपको हॉकी की तरफ़ देखना चाहिए या देना भी चाहिए और ध्यान भी देना चाहिए, ताकि जो आपका राष्ट्रीय खेल है उसे प्रथम शीर्ष पर आप पहुँचा सकें। ठीक है? शब्दार्थ है, जो कठिन शब्द है उसके अर्थ है, यहाँ पर हम लोग पढ़ रहे हैं जो। ठीक है? प्रश्नों के उत्तर आपसे तभी बनेंगे जब आप पाठ अच्छे से पढ़ लिए हों, समझ लिए हों, है ना? तो ये सारे प्रश्नों के उत्तर आप पाठ पढ़ने पर आपको समझ में आ जाएगा। प्रश्न नंबर दो के जो उत्तर हैं वो आपको पीले रंग के बॉक्स में है, हेल्प बॉक्स दिया हुआ है, यहाँ से आपको चूज़ करके लिखना है। एक शब्द में उत्तर दीजिए है, आप यहाँ से कर सकते हैं। ठीक है, सुमेलित कीजिए, सही जोड़ी बनाइए। प्रश्न नंबर एक, भाषा और व्याकरण का विलोम शब्द, विलोम मतलब होता है उल्टा। ठीक, तो इसे ध्यान से देखेंगे, जैसे हार का जीत, यहाँ पर गलत लिखे बच्चे ने, लेकिन हार का क्या होता है? जीत। आवश्यक का अनावश्यक, आरंभ का अंत, रुचि का अरुचि, पतन का उत्थान, सफलता का असफलता, राष्ट्रीय का स्थानीय, अच्छा का बुरा, ऐसे ही आप कर लेंगे। और फिर सब समानार्थी शब्द समानार्थी शब्द मतलब समान अर्थों वाले शब्द। स्थान का जगह, कक्ष का कमरा, स्वयं का खुद, आश्चर्य का अचंभा, ज नहीं है, च है। पदक का मेडल, स्वर्ण का कनक, प्रारंभ का शुरुआत, उत्तम का अनुपम, पराजय का हार। प्रश्न नंबर तीन, निम्नलिखित शब्दों में ता शब्दांश जोड़कर नए शब्द बनाइए। तो आपको शब्दों के पीछे प्रत्यय जोड़ना है आपको ता, ठीक है, और ता जोड़कर आपको एक शब्द का निर्माण करना है। इसके साथ ही ये पाठ हमारा खत्म हुआ, पाठ सत्रह हॉकी। Thank you students, have a nice day.